शुक्रवार को खूंटी-कर्रा मार्ग पर बीरहू मोड़ के पास ऑटो के पलटने से सात छात्राओं समेत कुल दस लोग घायल हो गए। शुक्रवार को बीरहू मोड़ के पास ऑटो पलटने के बाद स्थानीय लोगों ने पुलिस को सूचना देने के साथ साथ सभी घायल छात्राओं और ऑटो पर सवार अन्य तीन लोगों को सदर अस्पताल पहुंचाया। घायलों में सलोना सांगा, मोनिका बाखला, सुशीला होरो, अंजेला हेरेंज, निकिता बारला, अंजना कुमारी, निकिता होरो, लोयोला इंटर कॉलेज की छात्राएं हैं। दुर्घटना में अन्य तीन यात्रियों को मामूली चोटें आई हैं। जानकारी के अनुसार छात्राएं लोयोला स्कूल Khunti से ऑटो पर सवार होकर कर्रा की ओर जा रही थीं। ऑटो पर अन्य तीन यात्री भी सवार थे। इसी बीच मॉडर्न स्कूल बिरहू के पास एक बैल अचानक दौड़कर ऑटो के सामने आ गया, जिसे बचाने के क्रम में चालक ने अपना नियंत्रण खो दिया और ऑटो पलट गई। घायलों को स्थानीय लोगों की सहायता से सदर अस्पताल Khunti लाया गया, जहां उनका प्राथमिक उपचार किया गया। दुर्घटना में टेम्पो चालक भी घायल हो गया है। बता दें कि एक दिन पहले Khunti रांची मार्ग पर कालामाटी के पास एक पिकअप वैन ने ऑटो को टक्कर मार दी थी, जिसमें मां बेटी गंभीर रूप से घायल हो गई थी। जिले में लगातार घटित होती दुर्घटनाओं ने सबकी चिंता बढ़ा दी है।
Khunti जिले की सभी खबरों के लिए हमसे जुड़े। Please like, share and subscribe our channel.